साथ्यों नवस्कार मेडो के प्रमोत कुमार आपके बीच फिर देश के और देश में हो रहे घटी धटनाओं डूपतुई अर्थ विवस्ताएं और यस बैंक जैसी बड़ी एक प्रैवेट सेटर की बैंकिंग कमपनी को डूपते हुए मुद्दों पर और दो चार दिनों मे SBIB डूबने के कगार पर है वो भी खबरे आपके बीच आएगी लेकिन गोदी मीडिया इसको दिखा नहीं रही है इन तमाम हालातों पर आपसे मैं रूबरू हूँ कि देश की तमाम जो बैंकिंग इंडस्ट्री है वो डाउन फॉल में है और इसके लिए गुनागार जिम दो दिन पहले तीस और भरी कमपनियों को बेश दी गई है या आपको साथ पता होगा या नहीं होगा लेकिन मैं आपको अलग अलग प्रतिपताओं के सुनने तमाम साथों को कहना चाह रहा हूं कि तीस कमपनिया और भी गई है और अब एक महीने में पचास हजार यानि जो प्रतिदीन आप पांसलाग रुपए निकाल सकते थे अब आप पचास हजार एक महीने में निकालने की जो है सीमा तैक कर दी गई हार भी आई के दोरा उसके बोट को भंग कर दिया गया है और और इसके लिए दोसी हैं सिर्फ और सिर्फ केंद सरकार सिर्फ और सिर्फ ये वाज उठाना पड़ेगा क्योंकि तमाम जो हालात हैं आज इन ये जो दंगा और फसाद करा करके जो मुख मुद्धे हैं इस देश में बेरोजगारी का बेटी बचाओ आंदोलन का स्वच्सा अभियान का और ये तमाम जो चीज़ें आप देख रहें वो तमाम चीज़ों के हलातों को उस पर मुद्धा ना बनाया जाए इसलिए तमाम चीज़ें से फैलाई जा रही है समान स्कंतिम बेक्ति तक कि ये सचाई ना जा सके कि देश ढूब रहा है जीडीपी गिर रहा है प्रति दिन और अब ऐसा कुछ भी बचा नहीं है जिसको सरकार बेच पाए त बातियों मैं आप तमाम सांतियों से आगरा करूंगा ये जाने माने पत्रकार रहें पुर्णे परसुन बाजपे जी आप इनके पुरे अवलोकन को सुनें बहुत बिस्तर से ये बताएंगे कि आज हमारे देश की जो बैंक सेक्टर की कंपणी है उसके क्या हालात है किन पर इन पीए जो है माफ किया गया है या इन पीए घोशित कर दी गई ये तमाम जो है विसलेशन आप जाने माने पत्रकार पुर्णे परसुन बाजपे जी से सुनें वो आपको विस्तार से बता रहे हैं बैंकों से लोन लेकर खुद को दिवालिया घोशित कराने के लिए एक मॉडल क्रियेट किया गया नैशनल कंपनी लॉट ट्रिमिनल उसमें जैसे आपने दस करोड रुपया लोन लिया आपने का अब हमसे नहीं चलेगा तो उसर देखा गया दस करोड में से देखा गया क्य हो गए तो आठ करोड आप खाज गए दस करोड में से यह इस्तिती तमाम बैंकों से लिये गए और यह करोडों में नहीं है अर्बों में है लिस्ट ज़रा समझने की कोशिश कीजिए वीडियो कॉन 29,000 करोड रुपयलों यह SBI से डिफॉल्टर हुए है जेप्रकाश सेट यानी जेपी इंफ्राचेक 22,000 करोड आईवी आरल सीयल 10,107 करोड रूची सोया 4,513 करोड उत्तम गलवा स्टील 4,150 करोड सुमा इंटरप्राइजेज 1,895 करोड एशिया कलर कोटेड स्पा 3,019 करोड बलारपूर इंडस्ट्री 6,000 करोड एस्सार स्टी 37,284 करोड भूशन पावर स्टील 37,248 करोड एम्टेक आटो 14,000 करोड मॉनेटिक स्पात इनर्जी 12,115 करोड यह सारे डाकुमेंट्स है एलेक्ट्रो स्टील लिमिटेज 10,273 करोड एरा इंफ्रा इंजिनरिंग 10,65 करोड एबीजी शिप्याड 6,923 करोड जोती पावर ट्रांस्मिशन से जुड़ा है 5,165 करोड यह क्या लिस्ट हम पढ़ रहे हैं यह लिस्ट इसलिए पढ़ रहे हैं क्योंकि इनका जो सेटेलमेंट होगा उस सेटेलमेंट पे इन्होंने बैंक से जो पैसा लिया है उसमें बड़ा हिस्सा वो रैसी पर उड़ा चुक इस पे डिफॉल्टर के तौर पर है और रिलाइंस ने इसका 37% इक्वीटी यह 5,000 रुपए में 5,000 करोड में खरीद लिए है महत्पुन यह नहीं है महत्पुन है कि SBI ने मांगा पैसा आलोक इंडस्ट्री से और कहा हमें 22,000 करोड रुपया वापस कीजिए हो जटके में आ गया हमने तो लोन लिया भी कैसे वापस कर दे उस समय SBI को समालने वाली महिला हुआ करती थी भटा चारी थी कोई वो उस समय समाल रही थी और उन्होंने जब मांग की तो उसके बाद उसके हात्माँ फुल गया और यह पूरा मामला चला गया National Company Law Tribunal में अब वहाँ पर र नहीं है मात पूर यह है कि उस समय जो चेयरमेन SBI की थी वो आज की तारीक में स्पेशल डिरेक्टर के तौर पर रिलाइंस के साथ है और रिलाइंस क्या प्रवोक कर रहा था उस समय नहीं कर रहा था यह अलग मसला है लेकिन एक यह नए तरीका निकल कर आया कि इस देश के बैंकरप्सी कोट है वो धीरे धीरे बताएगी कि आपके पास तो कुछ बचा नहीं तो अब आपकी कंपनी बिक रही है तो आप इतनी कंपनी को इसको बेच दीजिए सस्ते में उनको दे दिया जाएगा जो सत्ता नुकूल है बैंक उसमें बीच का काम कर रहा है और धीरे दीरे कुछ पैसा आप लेकर उड़ जाएगे ये प्रोसेस मेडिया क्यों नहीं बताएगा मीडिया इसलिए नहीं बताएगा क्योंकि वह उसकी ट्रेनिंग खतम हो गई है उस रिपोर्टिंग की एक दूसरा मामला लैंको का आया है लैंको इंफर टेक लिम्टेड जो है इ देखिये क्या है इतना पैसा कहां चला जाएगा उसके बाद ना वो बैंक के पास आएगा वो एक फिर दूसरी कंपनी के पास दूसरी कंपनी से दूसरी कंपनी को ऐसे ट्रांसफर हो गया यानि अभी तक जो हम सारजनिक उपकरम में देखते थे वह प्राइवेट सेक्टर में भी खेल है पैरलेल में और यह सब कुछ चंद हतेलियमों सारी ताकत और सारी पूंजी समेटने की स्थितिती है अगर यह स्थितिती है तो इस देश के भीतर कोई भी मुद्दा होगा उसकी जानकारी आपको कैसे मिलेगी इसलिए हमने बात आज जानबुच के क्रोना व प्याम जो है उस पे आप इस डेश की गौवर्मेंट क्या कर रही है और उस गौवर्मेंट की सोच क्या कहती है क्योंकि जब आप इतने मुद्दों से लगातार जूज रहे हैं तो आपको मौका मिलेगा ही नहीं कि आप यह बात का जिक्र करें हम तो देश जोडने वाले है हमने कहा वंदे मातरा उन्होंने कुछ क्या इस्तिती है इसलिए जब आप इस क्रोनलोजी को समझते हैं तो इसके बिसिक आसपेक्ट के भीतर आपको तीन चीज़ें जराएंगी पहली चीज अगर लोकतंत्र नहीं है तो फोर्थ स्टेट की मौनिका बड़ी हो जाती है जो सुप्रीम कोट भी होगा जिसमें संसद भी होगी और तीसरी जो मातरा इस्तिती है जनता अगर जागरूप होगी तो जनता एक प्रेशर ग्रूप से निकलते निकलते उस पॉलिटिकल और सोशल वैक्यूम को भढ़ने की दिशा में खुद ही तयार हो जाएगी जहां पर उ उस नैरेशन का विस्तार जिस रूप में फोर्थ स्टेट यानि मीडिया करेगा वही आकरी सच होगा यानि वही देश होगा यानि सत्ता के लिए नारे लगाना ही नैशनिसम होगा यह नहीं संभव है यह खत्रे की घंटी है देश के लिए क्योंकि अगर आपके पास कोई जानकारी पहुची नहीं पा रही है तो फिर कल आप भी जब अलूफ होंगे आपके भीतर का भी संकट होगा उसको बताने कि स्थिति में कोई नहीं होगा तो मीडिया कैसे जागरित होगी नहीं होगी, किस रूप में जागेगी, किस रूप में करेगी क्योंकि संकट ये नहीं है कि पूंजी कॉर्पेट के कबजे में धीरे-धीरे मीडिया चला गया और पूंजी कॉर्पेट पर धीरे-धीरे सरकार का कबजा हो गया संकट हमारे सामने उससे बड़ा है कि हर की चीज के पीछे जो मानसिक्ता होती है जो आइडिलोजी और थिंकिंग चल रही है उसकी अगर बेसिक्स को भी हम नहीं पकड़ पा रहे हैं और एक लार्ज वीजन के साथ विस्तार नहीं दे पा रहे हैं तो फिर सुचनाओं का अकाल है क्रिटिकल होने की परिस्तियां गायव है एक क्राइसिस के दौर में हम आ गए हैं और इस क्राइसिस से बचने के लिए मिस्टर और मिसिस मीडिया जागेगा कैसे? ये एक सवाल है इसको जगाएंगे आप कैसे? ये दूसरा सवाल है और क्या वाकई सरकार नहीं चाहती है कि ये लोग जागे क्योंकि सरकार एक ऐसे क्राइसिस में है जहां पर उसके पास पैसा तक नहीं है इस तिती ये आ गई है कि जो सिन कमिटी की रिपोर्ट आई है वो कह रही है कि अब रिटार्मेंट एज 58 साल कीजिए उसके पीछे वज़ा ये नहीं है कि 60 साल से 58 साल करेंगे तो कितनों किन सवाल ये है सरकार समझ रही है कि आप्शन नहीं बच रहा पंजाम में तो लागू कर दिया गया 59 साल रिटार्मेंट एज तो इन दो सालों में काम करने वाले जो भी लोग होंगे जाहिर है वो अपनी कैरियर के सबसे पिक पर होंगे उनके पेमेंट मैकसिमम होंगे तो ऐसी स्थिति हम जब रोजगार पैदा नहीं कार पा रहे हैं आटिफिशल तरीके से ही रोजगार पैदा करें कुछ लोगों को निकालें कुछ नए लोगों को रखें वहां पर अगर दो लाक मिलता था जो रिटायर हो रहा है तो यहां कम से कम पचास पचास अजार के चार लोग को तो रख लेंगे तो कुछ इधर बढ़ जाए यह स्तित्या आ गई दूसरी पैरलल में स्तित्या आ गई इस देश के भीतर में अन और्गनाईज सेक्टर में जो लोग काम कर रहे थे उनको भी किसी तरीके से इस या इस के साथ जो आ जाए यानि डाटा कलेक्शन में उनको जोड़ दिया जाए और यह बताया जाए कि हमने इतना रोजगार दे दिया है क्योंकि जब पूरा डाटा के साथ खिलवाड है तो आप समझने कुश कीजे GDP 4.7% कैसे हो गई यानि 0.2% बढ़ गई जबकि इसी दौर में ध्यान दिजेगा तो हर चीज नीचे है आटो सेक्टर इस दौर में और 12% नीचे चला गया हमारी महंगाई और उपर चली गई हम जिन परिस्तितियों में जीरें कोई भी सेक्टर उठा लीजेए आपको कोई सेक्टर नजर नहीं आएगा जो की डेवलप हो रहा हो चाहे वो सेक्टर तो अगर यह इस्तिती है तो इसका मतलब यह जानकारि देगा को और यही जानकारी दरसल आप तक नहीं पहुँच पाती है और आपके पास जो जानकारी पहुच पाती है वो सिर्फ इतनी भर उचना है ये हो गया वो हो गया और इन दोनों को लेकर प्रधान मंत्री ने ये कह दिया या किसी मंत्री ने ये कह दिया या सरकार ये सोच रही है अब आपके पास क्या जवाब है तो आखिर में दोबारा क्रोना वाइरस पे लोड़ चलिए